हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नई स्टोरी के साथ। तो आज की स्टोरी जो है एक the swan and the foolish turtle. Swans swans means हंस होते हैं एंड द फुलिश फुलिश यानी यहाँ पे एक बेवकूफ़ बेवकूफ़ टर्टल टर्टल होता है कछुआ, ठीक है? तो द फुलिश टर्टल, ठीक है? ये हमारे स्टोरी का टाइटल है। तो स्टोरी शुरू करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। तो हम स्टोरी शुरू करते हैं। मैं आपको इसमें एक एक सेंटेंस का मतलब बताऊंगा, कौन सा सेंटेंस है, और कोशिश करूंगा कि आपको एक एक वर्ड का जैसे कि आर्टिकल्स वगैरह कि कैसे यूज़ हो रहे हैं। तो हम स्टोरी शुरू करते हैं। Once upon a time, once means एक बार, एक समय, अपॉन अ टाइम एक समय की बात है, अ टाइम ये आर्टिकल है, ए आर्टिकल होता है, ए एन द, तीन आर्टिकल होते हैं, ठीक है। तो वंस अपॉन अ टाइम एक समय की बात है। अ टर्टल, यहाँ पे कितना टर्टल, अ टर्टल, एक टर्टल की बात हो रही है इसलिए लिखेंगे यहाँ पे a turtle and two swans, two यानी दो हैं क्या, तो इसलिए ये लगा S, two swans were good friends. यहाँ पे वर इसलिए लगाया है क्योंकि यहाँ पे एक से ज्यादा लोगों की बात हो रही है, एक से ज्यादा चीजों की बात हो रही है, टर्टल्स है, स्वान्स है, तो a turtle and two swans were good friends, ये पास्ट कंटिन्यूअस का टेंस है। Okay, one year there were no rains, there were ये भी पास्ट टेंस हो गया, no rains at all the pond dried up, यानी एक साल वहां पर बारिश नहीं हुई, एट ऑल, ठीक है, पूरे साल बारिश नहीं हुई। And the pond dried up, dry का सेकंड फॉर्म हो गया ड्राइड, पॉन्ड होता है तालाब, ड्राइड यानी सूख गए, ड्राइड अप यानी पूरे कंप्लीटली सूख गए, तो तालाब सूख गए। The turtle made a plan, जो जो कछुआ था उसने एक प्लान बनाया, मेक का सेकंड फॉर्म हो गया मेड, ठीक है, आ प्लान ही एक प्लान बनाया। एंड टोल्ड द स्वान्स, और वो किससे, हंसों से बोला, please look for a stick, means छड़ी, एक एक छड़ी देखें, फॉर अ स्टिक यानी एक छड़ी को देखें।
Look for a stick. I will hang one to the centre with my teeth. I will means, uh, ये यहाँ फ्यूचर टेंस की बात हो रही है। I will hang, hang means मैं लटकूँगा, one to the centre with my teeth, छड़ी के बीच में किसकी मदद से, विथ माई टीथ, दांतों की सहायता से। एज बोथ ऑफ यू, और यहाँ पर बोथ ऑफ यू माने तुम दोनों, होल्ड द टू साइड्स, मतलब जो स्टिक की दोनों साइड्स हैं तुम दोनों उसको होल्ड करना, ऑफ द स्टिक, लकड़ी की स्टिक को होल्ड करना, एंड होल्ड यानी पकड़ना, ठीक है, पकड़ना, and stick and ferry me to another pond, और मुझे दूसरे तालाब में उतार देना, ठीक है, दूसरे तालाब में उतार देना। द स्वान सेड, तो यहाँ पे हंस बोले, you have to keep, you have to मतलब तुमको करना ही होगा, मतलब हैव टू मीन्स, अ, किसी चीज का बोलते हैं ना कि नहीं तुमको ऐसा करना है, तुमको करना ही होगा। You have to keep your mouth shut all the time, mouth shut यानी मुँह बंद रखना होगा, यानी you have to keep your mouth shut all the time, तुम्हें अपना मुँह बंद रखना पड़ेगा पूरे समय जब वो उड़ रहे होंगे। Otherwise, otherwise you will crash to the ground, नहीं तो यू विल तुम क्रैश यानी गिर जाओगे, टू द ग्राउंड जमीन पे जाके गिर जाओगे। व्हेन एवरीथिंग वाज रेडी, मतलब जब सब कुछ रेडी है, तैयार है, द स्वान्स फ्लू, तो हंसों ने उड़ना चालू किया, फ्लू ऑफ उड़ान भरी, विथ द टर्टल किसके साथ, कछुए के साथ। पीपल हु सॉ दिस, मतलब लोगों ने देखा, हु सॉ दिस जिन लोगों ने देखा, साइट एक्सक्लेम्ड मतलब सभी चिल्लाए, यानी साइट यानी चिल्लाए, चिल्लाकर कहने लगे, look how clever the swans are, उन हंसों को देखो वो कितने साहसी हैं, कितने क्लेवर हैं। Okay, they are carrying a turtle, carrying means carry करना मीन्स लेके जाना किसी चीज को, तो they are carrying a turtle, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस हो गया, तो ये दोनों कछुए को लेकर जा रहे हैं। In trying to respond that, in trying to respond that it had been his idea, अब कछुआ ये बोलना चाह रहा है कि ये जो उड़ने का आइडिया है वो मेरा है। तो the turtle opened his mouth, जैसे ही कछुए ने अपना मुँह खोला, and fell to the ground, और वह जमीन पे गिर गया, एंड डाइड, और मर गया। तो ए स्टिच, तो मोरल ऑफ द स्टोरी जो है यहाँ पर, इस स्टोरी का मोरल होगा, a stitch in time saves nine.
A stitch in time saves nine मतलब वक्त का एक टांका बेवक्त के नौ टांकों से बढ़कर होता है। मतलब जब हमको चुप रहने की ज़रूरत है तो चुप रहना चाहिए और जहाँ बोलने की ज़रूरत है हमें वहाँ बोलना चाहिए। तो आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you for watching my video.